Okay so hello and welcome, स्वागत है आप सबका एक बार वापस से। कई सारे कमेंट्स आ रहे थे पिछले पोकेमॉन वीडियो के बाद एंड मेरे को इंस्टा डीएम किया लोगों ने कि Tsareena के ऊपर वीडियो बनाओ। So guys here it is, Tsareena के ऊपर एक पूरी गाइड रहने वाली है शुरू से लेके अंत तक, बिगिनर से लेके एडवांस लेवल तक। तो चलो लेट्स बिगिन द वीडियो. एक एक करके आपको सारी चीजें बताऊंगा। दो अलग अलग टाइप की बिल्ड आती है। सबसे पहली जो बिल्ड आएगी उसमें हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं triple XL, grassy glide and अपना वो यूनाइट मूव बेसिक। तो triple XL and glass guide, ये, अ, ग्लासी ग्लाइड, ये दो हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं। तो दोनों के लिए आपको मैं एक बेसिक गाइड दे देता हूँ कि ट्रिपल एक्सएल का कूल डाउन थोड़ा सा ज्यादा लंबा है एंड, uh, ग्लासी ग्लाइड का कूल डाउन थोड़ा कम है, तो जल्दी कूल डाउन होता है। तो लेट्स सी किस तरीके की बिल्ड बनती है एंड कैसे आप इसका इस्तेमाल करते दिख सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे Tsareena की कुछ बढ़िया फीचर्स। ट्रिपल एक्सएल का इस्तेमाल कर सकते हैं आप आगे बढ़ने के लिए एंड then, uh, damage भी आप देंगे। तीन अलग अलग आपको यहाँ पे एक्सेल की तरफ घूमते हुए शॉट्स देने का मौका मिलेगा एंड ग्लासी ग्लाइड से देन आप एक बार आगे एंड एक बार पीछे। लाइक अगर आपका एनिमी भाग रहा हो, ओके, आपका एनिमी भाग रहा है, आपको उसको चेज करना है, तो आप एक बार आगे एंड एक बार पीछे ऐसे किक्स कर सकते हैं। Just look at this, just look at this, आगे गया एंड पीछे आया। ओके, एक बार वापस देखते हैं इसको। सी, आगे धक्का देके उस पोकेमॉन को पीछे भी लेके आ जाएगा, be it wild Pokemon be it enemy Pokemon. तो ये आपको एक फायदा होगा इसका। Okay, talking about the next. अब एक चीज इसमें बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है जो आप सबको समझनी है। You can just see this blue line up here. Okay okay, so just look at this line. ये जो आपको ब्लू लाइन दिख रही है ना, ये, ये जब भर जाती है पूरी तरीके से, ओके, जब ये पूरी तरीके से भर जाती है यहां से यहां तक, देन आपके पास एक सुपर पावर से आ जाती है। Okay, it's not a super power, it's, it's, uh, uh, Tsareena's ability only. यहाँ पे क्या होगा, आपको एक और मूव मारने का मौका मिलेगा। Okay, just look at this. ये देखो, यहाँ मैं करूंगा, सबसे पहले मैंने एक मूव मारा जो कि है मेरी classic glide. Okay, just look at this, ये बार भर चुका है, ठीक है। जैसे ये बार भरेगा आपको इसका एक बेनिफिट मिलेगा कि अब आपको जैसे आपने एक मूव कंप्लीट किया, एक बार और मौका मिलेगा, दोनों में से कोई एक मूव चूज करेगा। आप एक क्या देख लगातार स्पॉन्टेनियसली दो मूव्स यहाँ पे, अ, डिप्लॉय कर सकते हैं, ये मौका मिलेगा आपको, ठीक है। जस्ट लुक एट दिस, एक मारा एंड देन यहाँ पे देखो जैसे ही वो मूव खत्म किया दोनों रेडी हो चुके हैं, दोनों में से कोई भी एक आप यहाँ पे, अ, यूज कर सकते हैं। मैंने वापस यहाँ पे ग्लासी ग्लाइड यूज कर लिया एंड इससे देखो फायदा क्या हुआ कि मुझे एक शील्ड मिलेगी। तो या तो आप ट्रिपल एक्सएल यूज कर सकते हैं जो ज्यादा डैमेज देगा, या फिर आप ग्लासी ग्लाइड यूज कर सकते हैं जो डैमेज के साथ आपको एक शील्ड भी देगा, बट ग्लासी ग्लाइड से, अ, ग्लासी ग्लाइड की डैमेज ट्रिपल एक्सएल से थोड़ी सी कम होगी। सो, इस तरीके से आप इसको यूज कर सकते हैं। ये जो ब्लू बार है ये बहुत ज्यादा बेनिफिट देता है Tsareena को, मिली रेंज का एक बहुत तगड़ा पोकेमॉन बना देता है। ये जो इसका बार भरता है ना, आपको ये बेनिफिट मिलता है, ठीक है। लेम लैंग्वेज में अगर बात करते हो, जस्ट लुक एट दिस। वापस अगर हम बात करें, एक बार वापस करके दिखाते हैं आपको, यहाँ पे हमें एक वाइल्ड पोकेमॉन दिख रहा है, एपम दिख रहा है, आगे बढ़ेंगे, ये देखो जस्ट लुक एट दिस, मेरा ये ब्लू बार भर चुका है, ठीक है, दोनों रेडी हो गए थे। मैंने यहाँ पे वापस चूज किया ग्लासी ग्लाइड। अब ये देखो ग्लासी ग्लाइड का फायदा क्या हुआ, मुझे एक शील्ड मिल गया, मैंने डैमेज भी दिया। So this is how you can use this. Okay, so talking about advantages तो काफी होगी, डिसएडवांटेज क्या है, जब कोई इतनी तगड़ी पोकेमॉन मिल रही है क्लोज रेंज के अंदर, I would say that melee range के अंदर इतना बढ़िया पोकेमॉन मिल रहा है, तो इसके डिसएडवांटेज क्या है? बिकॉज हर चीज का एक डिसएडवांटेज होता है। डिसएडवांटेज ये है कि ये पोकेमॉन्स को चेज नहीं कर सकती एंड ये खुद को बचा नहीं सकती। ये दो छोटी सी डिसएडवांटेजेस हैं जहां पे मैंने यहाँ पे अभी यूज किया है पोशन। आप अगर इजेक्ट बटन यूज करेंगे तो शायद आप इससे बच सकते हैं, या आपको चेज करना है या फिर पीछे हटने में ईजी होगी। स्लाइड तो कर सकते हैं, तो क्यों ना हम डायरेक्टली स्लाइड करके यहाँ से निकल जाए, ऐसा नहीं हो पाएगा। जस्ट लुक एट दिस, यहाँ पे एक फाइट मैंने कमिट की थी जहां पे आपको ये चीज समझ आएगी। मैं आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ, ये देखो जैसे आगे बढ़ा पीछे लेके आएगा। ग्लासी ग्लाइड की दिक्कत ये कि जब आगे फेंकेगा तो ये वापस पीछे भी लेके आएगा, इसलिए आप चेज नहीं कर पाएंगे इसके साथ पोकेमॉन्स को। आप आगे बढ़ेंगे जरूर लेकिन आपको वापस पीछे धकेल दिया जाएगा, या फिर जब आप भाग रहे होंगे किसी फाइट से तब भी ये चीज दिक्कत है कि आप आगे बढ़ेंगे जरूर लेकिन आपको तुरंत पीछे धकेल दिया जाएगा। आप इसका फायदा कर सकते हैं, आप बीस को कितनी जल्दी खत्म कर सकते हैं। जस्ट लुक एट this, बीस मेरे सामने आई, एक बार मैंने ट्रिपल एक्सएल मारा, एक बार मैंने यहाँ पे अपनी ग्लासिक ग्लाइड मारी, उसके बाद ग्लासिक ग्लाइड को एक बार प्लस किया और ये देखो खत्म हो गया यहाँ पे इजी एकदम। तो बीज को मारने में एंड बहुत जल्दी पॉइंट्स बेसिकली जंगलिंग करने में, अगर आप इसे फार्मिंग करवा रहे हैं, अगर आप इसे जंगलिंग करवा रहे हैं तो ये बहुत तगड़ी पोकेमॉन। आप जंगल करके लेवल इंक्रीज कर सकते हैं। जैसे मैंने 15 किया, मैंने तो लाइक बटन दबा के कर लिया, तो आप डायरेक्टली यहाँ से लेवल इंक्रीज कर सकते हैं, देन उसके बाद आप वहां से फाइट्स कमिट कर सकते हैं। बट अब इसकी जो सेकंड बिल्ड आती है वो कैसे आपका बेनिफिट देगी, चलते हैं वो देखने के लिए कि वो जो सेकंड बिल्ड आएगी वो आपको कैसे बेनिफिट देगी। This is a good combination. आप glacial glide and triple XL use कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे क्या यूज करने के लिए प्रेफर करूंगा मैं आपको वो दिखाता हूं। इस वाले पार्ट में हम क्या करने वाले हैं, हम यहाँ पे वो पुरानी बिल्ड नहीं यूज करने वाले हैं, हम यहाँ पे यूज करेंगे नई बिल्ड जो कि होने वाले है यहाँ पे स्टॉम्प की, एंड इसके साथ हम यूज करेंगे ट्रॉप किक। ये एक अलग बिल्ड है। ओके सो ट्रॉप किक से शुरू करते हैं। Just look at this. Trop kick का क्या फायदा आपको दिखा, ट्रॉप किक है लगने के बाद यहाँ पीछे एक पूरा पाथ बन चुका है। ओके, ये एक पूरा पाथ बन चुका है। जो भी पोकेमॉन इस पाथ के ऊपर आएगा उसे बहुत ज्यादा डैमेज होगी। Just look at this, HP लगातार घटते जा रही है। पहले तो आप वो किक देंगे उसकी डैमेज पड़ेगी, एंड then उसके बाद आप, अ, जो पोकेमॉन इस पाथ को चेस करेगा उसकी अलग डैमेज पड़ेगी, तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा एक बेनिफिट मिलेगा। एंड द बेस्ट थिंग, आप इस मूव को यूज करने के बाद आगे मूव करें, you are moving in the forward direction, आपको यहाँ पे एक बेनिफिट मिलेगा कि आप यहाँ से आगे मूव कर पा रहे हैं। तो इसके बाद आप कई बार यहाँ पे फाइट्स को कमिट करते हो, आप पोकेमॉन्स को डैमेज देके, जो कि आपके पीछे यहाँ पे एनिमी पोकेमॉन पड़े, आप उनको डैमेज भी दे सकते हो उस किक के साथ, देन वो जो आपको चेस करेंगे तो उनको भी डैमेज पड़ेगा। वो भी हम आगे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कैसे होता है। बट ये एक काफी बढ़िया एस्केपिंग मूव, अ, मूव भी है। पिछले वाले बिल्ड में एस्केप मूव ज्यादा अच्छा नहीं था, ट्रिपल एक्स ने एस्केप मूव था, बट इस वाले बिल्ड में एस्केप मूव काफी बढ़िया है। साथ में आपको स्टॉर्म भी मिलेगा जो कि कुछ सेकंड्स के लिए स्टन भी कर देता है, यानी कि आप पहले प्लेयर को स्टन कीजिए, देन उसके बाद आप यहाँ पे ड्रॉप किक मार के आगे बढ़ जाइए, आपने उसको स्टन का डैमेज दिया, ड्रॉप किक का डैमेज दिया, अगर वो मरता है तो ठीक, नहीं मरता है तो आपके पाथ को फॉलो करेगा, हो सकता है तब मर जाए, अगर तब भी नहीं मरता है तो आप एटलीस्ट वहां से बच के निकल सकते हैं। Okay, you can see it again, आप किस तरीके से स्ट्रैटेजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। क्रैब्स यहाँ पे हैं, आपको क्रैब्स दिख रहे हैं, सबसे पहले एक स्टॉप मारो एंड देन उसके बाद ड्रॉप किक मारो, अब वो क्रैब को फॉलो करेगा एंड वो क्रैब यहाँ पे खत्म हो जाएगा। सो इतनी ईजिली आप इससे जंगलिंग कर सकते हैं अपना लेवल इंक्रीज करने के लिए। ये काफी ज्यादा बढ़िया बिल्ड है। बट इसके बाद बीस की फार्मिंग कैसे हो पाएगी इससे वो भी मैं दिखाने वाला हूँ, एंड उसके बाद आप यहाँ पे प्लेयर्स को कैसे डाउन करेंगे वो भी दिखाते हैं इस पे। अब इसके बाद बात करते हैं यहाँ पे कि ये ब्लू लाइन आपको किस तरीके से फेवर करेगी इस वाले, अ, बिल्ड के अंदर। यू कैन अगेन सी कि यहाँ पे वो ब्लू बार्स आपको देख रहे हैं, वो ब्लू बार देख रहे हैं जो कि भर रहे हैं। तो लेट्स सी किस तरीके से वो आपको यहाँ पे बेनिफिट देता है। यहाँ से मैं आगे बढ़ता हूँ, मैंने यहाँ पे क्रैब को स्पॉट किया, सबसे पहले मैंने क्रॉफिश के ऊपर यहाँ पे एक स्टॉप मारा एंड देन इसके बाद एक टॉप किक मारी।
एंड then जैसे ही ब्लू बार भरा मेरे को वापस दोनों में से कोई एक करने का ऑप्शन मिल गया, यानी कि जो पिछले वाले बिल्ड में था वही सेम एबिलिटी है। आप जैसे ही आप इस ब्लू लाइन को भर लेंगे, आपने एक मूव यूज किया, आपको तुरंत मौका मिल जाएगा कि आप दोनों में से कोई एक मूव वापस यूज करो। तो मैंने क्या किया, पहले स्टॉर्म किया, उसके बाद मैंने ड्रॉप किक यूज किया, एंड then मैं ड्रॉप किक वापस यूज करूंगा। इससे क्या होगा कि वो एक पाथ के अंदर फंस जाएगा, वो इस तरीके के एक वी में फंस जाएगा। एंड जब आप इस टाइप का एक we create कर देंगे, just look at this again, यहाँ पे मैंने एक वी बना दिया कि यहाँ से ना वो आगे जा सकता है ना वो पीछे जा सकता है। ओके, you saw it, ना वो आगे जा सकता था ना वो पीछे जा सकता था, इसका मतलब उसको हमें मरना ही था। सो इसकी ये एडवांटेज है कि आप डबल मूव्स को किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। बट लुक एट this, बीस की फार्मिंग इससे कितनी हो जाती है। आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले एक स्टॉम्प का इस्तेमाल करना है एंड यहाँ पे आपने डैमेज दिया, एक ड्रॉप किक मारी एंड then एक और ड्रॉप किक मारी। अब देखो बीस में मैंने यहाँ पे डबल ड्रॉप किक एक ही तरफ क्यों यूज की, why not I tried create a V, मैंने यहाँ पे एक सीधी लाइन क्यों क्रिएट की, ये दो चीज़ें याद रखना, ठीक है। जब आप यहाँ पे ऐसे करते हैं तो it's called we, जब आप सीधा जाते हैं तो it's called line. तो मैंने यहाँ पे लाइन क्यों क्रिएट की, because we know that bees जो है वो बहुत दूर तक फॉलो करती है, बीज नहीं छोड़ती, वो बेस तक आ जाएंगे आपके। तो एक के बाद एक दो लाइन मैंने मारी, बीज ऐसा नहीं करेंगे कि आप हल्का सा दूर गए तो वो वापस आ जाएंगी, नहीं, बीज क्या करती है आपको फॉलो करती है। That's why मैंने ड्रॉप किक मार के डैमेज दिया एंड then उसके बाद line and then again a line खींच दी। एंड अब अगर आप इस पर ध्यान देंगे तो बी उसको, सॉरी, अगर आप इस पर ध्यान देंगे तो बी उसको फॉलो भी करती दिखेगी। Just look at this, B उसको फॉलो कर रही है, उसको डैमेज पड़ा लगातार। तो ये एक बेनिफिट हो सकता है कि इस बिल्ड को आप कैसे इस्तेमाल करें। Okay, talking about wild Pokemon से कैसे फाइट लेनी है आप सीख चुके हैं, जंगलिंग कैसे करना आप सीख चुके हैं, अब आपको एनिमी पोकेमॉन से कैसे फाइट लेनी है, जस्ट लुक एट this. सबसे पहले यहाँ पे बात करें हमारे यहाँ पे जो प्रैक्टिस, यानी कि हमारे जो बॉट थे उन्होंने उस बलवासौर ने मेरे ऊपर अल्टीमेट मार दी। अब मैं यहाँ से फॉल बैक कर रहा हूँ, ठीक है। फॉल बैक करते हैं मैंने यहाँ पे एक लाइन खींच चुकी है, यानी कि मैंने ड्रॉप किक मार दिया। इसका मतलब मेरी ड्रॉप किक की जो एबिलिटी है, यानी कि वो जो ब्लू लाइन है वो will call it blue line for the reference, वो यहाँ पे चार्ज होनी शुरू हो चुकी है। अब तो मुझे फॉलो कर रहा है, मैंने यहाँ पे एक और ड्रॉप किक दी, मेरी ब्लू लाइन भर चुकी है, एंड मैंने यहाँ पे स्टॉर्म करके एक और ड्रॉप किक दे दी। इसका मतलब अब उसे पूरी लाइन फॉलो करने के लिए, अ, करके मुझे पकड़ना पड़ेगा, उसके बीच उसे भी डैमेज पड़ता चलेगा। तो इसलिए उसने फॉलो नहीं किया, उसने फॉल बैक कर लिया। तो इस तरीके से आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं कि आप एक ड्रॉप, अ, इस तरीके से आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं, आप एक स्टॉर्म मारे एंड then आप सीधा ड्रॉप किक मार के निकल जाए, आपके एनिमीज आपको पकड़ ही नहीं पाएंगे, आपको डायरेक्टली उन्हें स्टन करना है एंड then वहां से आगे बढ़ जाना है। So it is again a very good thing. अगर आप चाहें तो यहाँ पे ये देखिए, एक मैंने यहाँ पे स्टॉर्म मारा, इसका उसका डैमेज पड़ गया, उसका फिर मैं यहाँ पे आगे बढ़ गया ड्रॉप किक मार के, तो यानी डैमेज उसको पड़ चुका है। अब अगर वो फॉलो करेगा उसे और डैमेज पड़ेगा, मुझे तो बस आगे जाके एक शॉट कनेक्ट कर देना है, वो बाहर हो जाएगा, मतलब बेसिकली वो डेड हो जाएगा। तो ये चीज आपको यहाँ पे समझनी है कि आप अपने बिल्ड को किस तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं। इसका ज़ैपडॉस आएगा and just look at this, Zapdos की फाइट में आपको ये चीज पता चलेगी कि you can not use its ultimate, आप इसका यूनाइट मूव यूज नहीं कर सकते ज़ैपडॉस के ऊपर। जस्ट लुक एट this, मैं यहाँ पे यूनाइट मूव के ऊपर जब टैप करूंगा इसका कोई फायदा नहीं होता दिखेगा, सी सी कोई फायदा नहीं हो रहा है यहाँ पे यूनाइट मूव का, you can see this. But अगर हम किसी पोकेमॉन के ऊपर ट्राई करेंगे, वाइल्ड पोकेमॉन के ऊपर नहीं, मतलब बेसिकली एनिमी टीम के पोकेमॉन, तो हम ये चीज कर सकते हैं, बट वाइल्ड पोकेमॉन्स के ऊपर इसके अल्टीमेट का कोई फायदा नहीं होने वाला है। सो आपको बिना इसके अल्टीमेट के इस फाइट को जीतना। Okay, so talking about the fact कि आप यहाँ पे यूनाइट मूव जो है टेस्टीना का उसे वाइल्ड पोकेमॉन्स के अगेंस्ट इस्तेमाल नहीं कर सकते। आप ज़ैपडॉस या ड्रेडनो या रॉटम की फाइट जीतने के लिए उसे इस्तेमाल नहीं कर सकते डायरेक्टली ऑन the वाइल्ड पोकेमॉन। आप एनी पोकेमॉन पे इस्तेमाल करके उन्हें नॉकआउट कर सकते हैं, बट आप डायरेक्टली उस वाइल्ड पोकेमॉन पर नहीं कर सकते। बट बल्बासौर जैसे पोकेमॉन्स, ऐसे और कई पोकेमॉन्स हैं, उनके आप अल्टीमेट को डायरेक्टली यूज कर सकते हैं। Like look at this HP, अब देखना यहाँ पे उसे डैमेज पड़ेगी जब मैं अल्टीमेट यहाँ पे अपना कुक कर रहा हूँ, एंड ये लीजिए यहाँ पे मैंने थ्रो किया and just look at this, damage पड़ी। ओके 1903 अच्छी खासी डैमेज पड़ी, हजार प्लस की डैमेज पड़ी। सो अल्टीमेट की डैमेज पड़ेगी इन पोकेमॉन्स पे जब वो अल्टीमेट यहाँ पे वाइट पोकेमॉन्स पे जब वो अल्टीमेट वीनासौर या ऐसा कोई पोकेमॉन यूज करेगा। बट आप टेस्टीना को किस तरीके से यूज कर सकते हैं ज़ैपडॉस की फाइट में, ये मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। आपको क्या करना है कि अगर आपको यहाँ पे वाइल्ड पोकेमॉन्स दिख रहे हैं, यहाँ पे एक पोकेमॉन है, I don't know ये कौन सा पोकेमॉन है, एंड then यहाँ पे एक पोकेमॉन है, एंड then यहाँ पे एक पोकेमॉन एंटर कर रहा है। आप एटलीस्ट दो पोकेमॉन्स को एक साथ रोक सकते हैं जब आपकी टीम यहाँ पे ऑलरेडी कवर करके फाइट ले रही हो। क्या करना है यहाँ पे, आप बस यहाँ से अपनी ड्रॉप किक मार के आएंगे एंड then उसके बाद एक यहाँ डाल देंगे। ओके, आपका ब्लू लाइन भर चुकी है, आपका ये ब्लू बार भर चुका है, आपको एक ड्रॉप किक मारनी है, इधर स्लो कर चुके हैं आप, सेकंड ड्रॉप किक मारनी है, इधर स्लो कर चुके हैं, यानी कि इन दो पांच चैनल प्लेयर्स को स्लो कर दिया। एंड आप यहाँ पे डायरेक्टली स्टॉर्म मार के इस पोकेमॉन से फाइट ले सकते हैं, देन यूनाइट मूव का इस्तेमाल कर सकते हैं और एटलीस्ट एक पोकेमॉन को खत्म कर सकते हैं। सो, इस तरीके की स्ट्रैटेजीज अगर आप खेलेंगे कि आपको पता हो कि क्या एबिलिटीज है आपके पास एंड आप, आप उसे कैसा यूज करना चाहते हैं, आप बहुत आराम से जीत जाएंगे Zapdos fight. And we already know Zapdos fight एक बहुत इंपॉर्टेंट फाइट होती है बिकॉज लास्ट के दो मिनट में पूरी की पूरी गेम चेंज हो सकती है। कई दफा नहीं भी होती है बट मोस्टली केसेस में हो जाती है लास्ट के दो मिनट की जो फाइट होती है। तो आपको इस चीज का थोड़ा सा ध्यान रखना है कि आप ज़ैपडॉस फाइट के अंदर किस तरीके से अपनी टीम को हेल्प कर पाएंगे। Okay, so this was all for today's video. अगर आपको किसी और पोकेमॉन पे डाउट है या आपको उसके किसी मूव्स के या फिर उसके स्ट्रैटेजी के बारे में सीखना है, कमेंट कर दो, मैं जरूर उसके ऊपर भी एक वीडियो बनाऊंगा। एंड आपको मेरा इंस्टाग्राम हैंडल भी डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, चाहो तो इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, वहां भी हम एंगेजमेंट कर सकते हैं। कुछ सवाल हो तो आप डायरेक्टली पूछ सकते हो। तब तक के लिए बाय बाय।